कि नेक्स्ट टॉपिक है specific heat at constant pressure हमने अभी पीछे जो पढ़ा था रिगनोल्स का नियम रिगनोल्स का नियम क्या कह रहा था कि specific heat capacity at constant pressure and specific heat capacity at constant volume दोनों ही क्या रहेंगी? constant रहेंगी कब? जब pressure और temperature दोनों क्या रहेंगे? constant रहेंगे ठीक ये कहा जा रहा था कि CP ये भी आपकी constant होगी इसकी value CV ये भी आपकी क्या होगी? constant होगी इसकी value होगी कब? ये दोनों value constant कब होगी? जब pressure and temperature दोनों आपके constant रहेंगे इस नियम को हम क्या बोलते हैं? अभी पीछे हमने पढ़ा था Regnall's law मतलब Regnall's law क्या था? की specific heat capacity at constant pressure specific heat capacity at constant volume देखो P for pressure हमने इसलिए लिया है कि constant pressure पे B for volume होता है इसलिए constant volume ले लिया तभी आपके ये दोनों value constant रहेंगे ये भी change नहीं होगी इस नियम को क्या बोलते हैं? Regnall's का नियम बोलते हैं अगर इस में से कोई भी value आपकी change होई, मतलब pressure की value change होई, या temperature की value change होई, तो ये भी बदलने लगेंगे, तो ये नियम आपका fail हो जागा, ठीक है? तो ये आपका ये था, अब देखो यहाँ पे है क्या? Specific heat at constant pressure पे इसको हम किस से denote कर रहे हैं? इसको देखो हम denote कर रहे हैं CP, ये, जो अभी हमने पीछे देखा, Specific heat at constant pressure, बहाँ पे क्या था? Specific heat capacity, मतलब, Specific heat capacity के मतलब क्या है था? Mass into CP, ये, अगर ये constant pressure पे ले रहे हैं आप, तो ये Specific heat at constant pressure, ये वाली, Specific heat at constant pressure को अगर हम मास से multiply कर दोगे, तो ये क्या आजाएगा? ये आजाएगा Specific heat capacity, ठीक है? ये Specific heat capacity है, लेकिन ये क्या है? ये, ये केबल Specific heat है, ठीक है? Specific heat मतलब, विस्स्ट उस्मा, ये, विस्स्ट उस्मा है, और ये, विस्स्ट उस्मा उसकी क्या? Capacity मतलब क्या होता है? कि भई, कितना उसमें वो मात्रा है? ये चीज आपको ध्याँ रखने हैं कि Specific heat अलग है, Specific heat capacity अलग है, Specific heat capacity क्या होती है? मास इंटू Specific heat, मास मतलब ये, दिरब्यमान, दिरब्यमान, ये, अगर हम दिरब्यमान को Specific heat से multiply कर देंगे, तो हमको क्या मिल जाएगी? Specific heat capacity, तो हम यहाँ किसकी बात कर रहा है? Specific heat at constant pressure, मतलब इसकी, ना की इसकी, ये हमने रिगनॉर्ड स्लाव में देखा था, ठीक है? यहाँ हम बात कर रहा है कि अपल, Specific heat at constant pressure, बिसे स्टूसमा किस पे, जब आपका दाव नियत है, ये, दाव क्या है? नियत मतलब constant है, ये वाला, ठीक है? तो इसको हम CP से नोट करते है, P मतलब pressure constant, अदाव निया, ठीक, यूनिट का होती है? Joule पर kilogram Kelvin, ठीक, देखो, पीछे हमने पढ़ा है, आपको Q is equal to M into C into delta T, ठीक है? तो अगर हम constant pressure की बात कर रहा है, मतलब constant pressure पे heat supply कर रहा है, तो क्या हो जागा? M into CP, और ये DT, तो ये जो चीज आ गई, ये, ये क्या आ गई? ठीक है? अगर हम इसको क्या कर दें? ये CP, इसकल डुक्या हो जागा? DQ upon DT at constant pressure, ये, हमने क्या किया? डिफरेंस कर दिया, मतलब CP इसकल डुक्या हो गया? ये, DQ, ये मास से थर पहुंच गया, तो ये कुछ slightly change होगा, थोड़ी सी heat change होई, ठीक है? Q बटे M, तो ये DQ, D मतलब change in heat, और ये delta T था ही, पहले से DT, तो ये किस पह आ गया? CP इसकल डुक्या हो गया, CP का, CP इसकल डुक्या हो गया, at constant pressure पे, एक formula आपका DH बटे DT होता है, अब देखो, ये कहां से आया? हमने पीछे आपको पढ़ाया, specific enthalpy क्या होती है? U plus P into B, ठीक है? specific heat है, क्योंकि small h है, तो specific enthalpy है, अब देखो, अब बात हो रही है कि, specific heat at constant pressure पे, क्या लिखा गया है? DH बटे DT at constant pressure पे, तो अब ही regnald का law क्या कहा रहा था? regnald का law ये कहा रहा था कि, अगर pressure और temperature दो लो constant रहेंगे, तब ही आपकी specific heat capacity क्या होगी? constant होगी, change नहीं होगी, ये तो regnald कहा रहा था, अब देखो, ये कह रहा है कि, ये आपकी क्या है? internal energy है, internal energy आंत्रिक उर्चा, आपका ये pressure है, ये आपका क्या? specific volume, ये आपकी specific internal energy, मतलब U बटे M, तो अब इस internal energy, specific internal energy क्या है? कि भई, specific internal energy वो है, कि जैसे आपने gas भरी, किसी भी container में, मालो ये, हमने यहाँ पर container बना दिया, ठीक है? ये आपकी gas भरी होई है, ठीक है? ये, तो जब आप gas के pressure में change करते हो, मतलब आपने pressure बढ़ा दिया इसका, या volume बढ़ा दिया, तो ये जो internal energy है, इसमें कोई भी change नहीं होता है, ठीक है? जब आप इसको नीचे से ये heat दोगे, ठीक है? ये, heat करोगे, मतलब उसमा प्रदान करोगे, आपने heating हो रही है, heating हो रही तो मतलब वो जब heat करेंगे gas, molecule उसके heat होंगे, तो heat होंगे मतलब वो gas के molecule तेजी से इधर उधर भागेंगे, तो जब वो molecule भागेंगे तो उससे क्या होगा? कि उनके अंदर बहुत ज़्यादा energy आ जाएगी, ठीक है? काम करने लगेंगे, तो वो energy कौन सी होगी? internal energy, मतलब आंतरे गूर जा, तो ये कब बढ़ेगी? जब आप इसको heating दोगे, मतलब temperature change होगा, तभी ये change होगी, अगर आप pressure constant रखते हो, volume constant रखते हो, इसमें कोई भी change नहीं होगा, अब देखो अगर constant pressure की बात करते हैं, तो अगर हम dh इसको लिख दें, तो ये क्या हो जागा, du और ये हो जागा, p into db, कब? जब हमारा pressure, अब एक बार ये दो function क्या है, mathematics में पढ़ते हैं, कि दो function का जब differentiation होता है, पहले को हमने रोग लिया, दूसरे का differentiation कर दिया, अब पिलस दूसरे को रोग लेंगे, इन्टू, पहले का differentiation कर देंगे, ठीक, अब देखो, हम किस पर बात कर रहा है, constant pressure पे हमको निकालना है, बेश cp, constant pressure पे, तो हमने क्या कर दिया, dh constant pressure है, तो यह du at constant pressure, पिलस, p into dv, यह आपका constant pressure हो गया, पिलस, अब देखो, pressure जब आपका constant होगा, तो dp मतलब क्या होता है, change, मतलब p1 minus p2, लेकर आपका pressure क्या है, constant है, मतलब p1 is equal to p2 है, तो p1 minus p2 क्या हो जागा है, 0, तो यह simply b into 0 क्या हो, 0 हो गया, तो आपके पास क्या हो गया, dh, इसकल to dv, पिलस, यह क्या हो गया, p into dv, अब देखो, मैंने बताया कि जब आप किसी भी gas का pressure या temperature change करोगे, उसकी internal energy में कोई change नहीं होगा, इसकी internal energy आंतरे कूर्जा कब change होगी, जब आप उस gas का temperature change करोगे, ठीक है, temperature मतलब उसको heat करोगे, उसमा प्रिदान करोगे, तब ही उसकी internal energy मतलब आंतरे कूर्जा में क्या होगा, changes होगे, बढ़ेगी, घटेगी, ठीक है, जो भी होगा, जब आप temperature दोगे, तब उसकी internal energy क्या होगी, बढ़ने लगे, मतलब आप temperature बढ़ाओगे, तो उसकी internal energy बढ़ जाएगी, temperature कम करोगे, internal energy कम हो जाएगी, लेकिन pressure के साथ क्या होगा, कोई change नहीं होगा, मतलब ये value क्या होगे, अभी pressure पर constant होने पर, 0 हो जाएगी, मतलब ये आपकी क्या होगई, 0, ये आपके पास क्या होगा है, P into dv, मतलब dh is called to P, ये, P into dv आ गई, तो अब आपका क्या है, cp is called to dh upon dt at p है, अभी हमारे पास क्या है, dh at p is called to P into dv, ठीक है, अभी देखते हैं दो, अब इसमें क्या है कि, एक formula है, ठीक है, एक formula होता है, dq is called to du plus P into dv, ये, एक formula है, ये हम आगे हमको पढ़नेंगे मिलागा, first law of thermodynamics, बहाँ हम पढ़नेंगे, अभी हम आपको हैं पता रहे हैं कि भाई, ये चीज कहां से आई, dq is called to du plus p dv, अब देखो, p dv के बराबर क्या है, यहां से, 0 plus p dv तो ये क्या है, p dv बराबर dh at p, और ये तो आपकी 0 है ही, यहां आपने भी 0 कर ही constant pressure पे, तो ये आपके पास क्या हुआजागा, d into h at p, और ये क्या है, dq at p, ठीक है, dq क्या था, आपने निकाला, dq, ये क्या हो जागा, cp into dt, यहां से अगर आप इसको यह लिख दो DQ upon DT at P is equals to DH upon DT at P यह हमने कर दिया, मतलब हमने DT से divide कर दिया दोने को तो DQ upon DT at P क्या है? CP, यह दोगों को लिखा है तो इसके किसके बार बार आजागा? यह आजागा आपका CP, मतलब DH upon DT at P यह, एक फामुला आपका यह हो गया तो CP के कितने फामुला हो गया? 2, CP is equal to, यह कहां से है? यहां से, CP is equal to DQ by DT at P and DH by DT at P मतलब, at P का मतलब क्या है? constant pressure तो यह क्या है? specific heat at constant pressure मतलब, नियत दाव पर बिसिस्ट उसमा CP की वैलू एक फामुला इसका यह हो गया इसको number 1 अगर यह हो गया तो यह क्या हो गया? यह number 2 हो गया तो यह दोनों आपको पता होने चाहिए कि CP को हम DQ by DT at constant pressure भी लिख सकते हैं और DH वटे DT at constant pressure भी लिखते हैं H मतलब specific enthalpy specific enthalpy मतलब कि भई जो total enthalpy है उसको उस gas के mass से divide कर देंगे H वटे M जो भी पीछे हमने बताया तो वो DH वटे DT at P यह आपकी CP के एक फामुला यह एक ही है जो आपकी यह दोनों लिखे हुए है यह आपकी CP हो गई मात्रक क्या होगा अब देखो हमने बताया आपको कि जो H है enthalpy है enthalpy का मात्रक क्या होता है Joule पर किलोग्राम यह किलो Joule पर किलोग्राम ठीक है अब इसका तो Joule पर किलोग्राम है अब हमने divide किससे किया है T, T मतलब absolute temperature मतलब Kelvin में होगा capital T तो इसका मात्रक क्या हो गया Joule पर किलोग्राम कैलविन ठीक है इसका क्या था यह Joule पर किलोग्राम था और इसको divide किससे किया है यह Kelvin से तो आपके पास क्या आगया Joule पर किलोग्राम इंचू Kelvin यह इसका हो गया मात्रक CP का ठीक है अब चाहे आप किलो जूल में भी लिख सकते हो किलो जूल पर किलो ग्राम कैल्विन किलो जूल होगा तो किलो का मतलब क्या है कि 10 की पावर 3 मतलब 1000 एक किलो एक किलो ग्राम में कित्ते होते हैं एक हजार ग्राम होते हैं, ठीक है, तो क्या हो जागा, तो एक किलो जूल में कितने हो जाएंगे, एक हजार जूल हो जाएंगे, तो जूल पर किलो ग्राम कैल्विन, ये इसका मात्रक होता है, अब चाहे वो किलो जूल में लिखा हो, किलो जूल पर किलो ग्राम केल्विन में, लिकिन आपको क्या है, यह आपको ध्यान रखना है, जूल पर किलो ग्राम केल्विन, ठीक है, यह हो गए आपकी specific heat at constant pressure, ठीक है, अब हमारे पास है specific heat at constant volume, हमने भी constant pressure पर देख ली, अब हमको किस पर देखना है, at constant volume, ठीक है, constant volume मतलब cv, यह, अब दो एक है आपकी specific heat capacity at cv क्या होगी, m into cv, तो यह क्या हो जाएगी, specific heat capacity, जो भी पीछे बताया, जैसे constant pressure पर है, बैसे वह constant volume पर हो जाएगी, बस इसमें क्या करेंगा, volume को constant कर देंगे, तो यह आपकी cv होगी, mass into cv मतलब क्या है, यह specific heat capacity है, और यह क्या केबल, यह आपकी specific heat है, ठीक है, specific heat at constant volume, ठीक है, मतलब नियत आयतन पर बिसिस्ट उसमा, यह आपकी specific volume है, अगर मैं यहां लिख दूँ, नियत आयतन पर बिसिस्ट उसमा, ठीक है, मतलब specific heat at constant volume, यह क्या है आपकी, specific heat capacity at constant volume, क्योंकि हमने mass से multiply कर दिया, तो यह capacity बन गई, और simply यह क्या है, specific heat, जो यह बात हो रही है, इसकी, ठीक है, यह, ठीक है, तो यह है क्या, देखते हैं, इसका symbol क्या है, cv, जो हम यह बता रहे हैं अभी, ठीक है, यह cv, cv, b मतलब volume, constant volume रखा है, इसको हमने cv से कर दिया, मतलब c और यह, ऐसे, ठीक है, c into b, b मतलब नीचे है, तो constant volume पे, मात्रक सेम होगा, joule per kilogram Kelvin, चाहे वो specific heat at constant pressure पे हो, या फिर specific heat at constant volume पे हो, हैं तो दोनो heat ही, चाहे वो constant pressure पे ले लो, या constant volume पे, मतलब चाहे तो नीचत डाप पे ले लो, या फिर नीचत आयतन पे ले लो, लेकिन, मत्रक क्या होगा, दोनों होगा, kilojoule, sorry, joule per kilogram Kelvin, या फिर kilojoule per kilogram Kelvin, अब देखो, यह चीज़ आई, du upon dt, तो यह इसका formula है, तो यह आया कहां से, ठीक, यह हम गुदेना, आपको पता है, आपके पास यह होता है, q is equal to m into c into dt, ठीक है, हमने क्या किया, हमने constant volume पे लिया, हम यह लिख दो, dq at constant volume, यह क्या हो जागा, m into cv, ठीक है, m यहां से, यह dq हमने कर दिया, तो m यह चला गया, ठीक है, तो यह cv into dt, यह constant volume पे आगया, अब cv इस गंटू क्या हो जाएगा, dq upon dt at constant volume, एक तो आप यह भी लिख सकते हो, कि भाई, यह आगया, हमने constant volume लिया, mass को इसको divide कर दिया, तो q total heat थी, mass से divide कर, कुछ change हुआ, तो dq आगया, dq मतलब change in heat, मतलब कुछ small amount, उसकी इधर से उधर कुछ change होई, कम होई, जादा होई, क्या पता, ठीक है, तो dq बटे, इसके क्या होगया, at constant volume पे, c को हमने constant volume कर दिया, और यह dt, तो cv is equal to dq बटे dt add b, एक तो formula हमारे पास यह आगया, ठीक है, अब देखो, यह कहां से आया, अभी हमने पीछे जो पड़ा, dq is equal to du plus p into dv, यह वाला formula हमने अभी पड़ा था, पीछे, ठीक है, जिसमें dh का formula हमने लगाया था, तो अब हम अगर constant volume पे लगा रहे हैं, देखो, तो हम इसको क्या करेंगे, हमने इसको constant volume कर दिया, यह क्या हो जाएगा, constant volume, अब देखो, p into dv, आपका volume constant है, volume constant मतलब v1 is equals to v2, यह, v1 is equal to v2 क्या है, constant मतलब बराबर है, तो dv is equal to क्या होता है, dv is equal to, v2 minus v1, अब दोनों बराबर हैं, तो dv is equal to क्या होता है, जीरो, ठीक है, यह, जीरो हो गया, तो यह है क्या जागा यह, जीरो, तो यह simply क्या हो गया है आपके पास, dq at v is equals to du at b, और यह, 0, p into 0, 0, मतलब dq at b is equals to du at b, यह आपके पास आगया, ठीक है, हम क्या करते हैं, इसको dt से डिवाइड कर दो, dt at b is equals to du upon dt at b, ठीक है, जैसे आपने पीछे किया, यह, हमने dt से मतलब temperature से डिवाइड कर दिया, तो आपको पता है, dq बटे dt at b, किसके बराबर हैं यह, यहां से, समीकर नमबर एक से, dq बटे dt at b, क्या है यह, cv के बराबर हैं, तो यहां पर आप लिख दो, यहां हम इधर जा रहे हैं, ठीक है, यह, तो यहां से क्या हो जागा, cv is equals to du upon dt at constant v, यह हैं आपके पास आगया formula at cv का, जो लिखा हुए है, cv is equal to du but dt at v, वो लिखा है, ठीक है, तो कैसे आया है, यहां है, मतलब cv क्या है, constant heat, sorry, constant specific heat at constant volume पर, मतलब specific heat क्या है, constant volume पर, तो आप देखो, मतलब के से क्या हो, इसका भी joule per kilogram क्या है, internal energy है, internal energy क्या होती है, कि भाई, internal energy क्या है, इसका मतलब क्या था, internal energy का, joule, यह कौन सी energy है, specific internal energy, small u, देखो internal energy थी u, यहां पे किसकी बात हो रही है, small u, small u क्या है, total internal energy per unit mass, इसका मतलब क्या है, joule, energy का, और mass का मतलब क्या है, Joule per kilogram और T मतलब temperature मतलब Kelvin तो यह simply क्या हो गया? Joule per kilogram Kelvin यह आ गया, ठीक है? यह लिख्खा है Joule per kilogram Kelvin यह इसका मात्रक आ गया तो चाहे specific heat at constant pressure पे हो या फिर specific heat at constant volume पे हो दोनों का मात्रक सेम होगा Joule per kilogram Kelvin या फिर किलो Joule per kilogram Kelvin ठीक है? CP की value क्या थी? DQ upon DT at constant pressure था और उसमें क्या रहा था? DH by DT at constant pressure यहाँ पे क्या रहा है? CV is equal to DQ by DT at constant volume and बहाँ enthalpy थी यहाँ क्या रहा? internal energy, specific internal energy बिसिस्ट आंत्रिक उर्जा specific internal energy मतलब बिसिस्ट आंत्रिक उर्जा DU बटे DT at constant volume तो यह क्या होगा? दोनों formula होगा है तो CP क्या है? CV क्या है? यह चीजे हैं अब यह वाला यह आया कहां से? हमने यह निकाल लिया यह हमको formula पता है यह formula होता है यह आगे आगे आपको पढ़नों मिलेगा first law of thermodynamics है ठीक है? उसमा गत्की का पहला नियम DQ is equal to DU plus PDV हमने DQ at constant volume यह और constant volume मतलब DV जब change अगर हमारा volume constant है constant का मतलब B1 is equal to B2 is equal to B3 is equal to B4 ऐसे पूरा constant रहेगा तो B1 is equal to B2 constant और DV का मतलब क्या होता? change change मतलब B2 minus B1 मतलब final minus initial तो B2 minus B1 मतलब दोनों बरावर है तो यह 0 हो गया तो यह simply 0 यह 0 हो गया constant volume हमने इसको क्या किया? DQ बटे DT DT से divide कर दिया दोनों तरफ जोको divide करेंगे तो दोनों तरफ अगर किसी से हम multiply करते हैं तो दोनों तरफ क्यों? क्योंकि यह यह card दोगे तो यह बरावर हमारे किस के? इसके ही आएगा ठीक है? तो DQ बटे DT at constant volume DU बटे DT at constant volume हमको यहां से पता है कि DQ बटे DT at constant volume किसके बरावर है? C V के बरावर यहां थे तो C V is called to क्या हो गया? D U बटे DT at constant volume ठीक है? यह आपका C V का formula हो गया C P का formula आपने भी देखा तो C P मतलब specific heat at constant pressure C V मतलब specific heat at constant volume लेकिस दोनों का मात्र क्या होगा? सेम Joule पर किलोग्राम Kelvin ठीक है? आप देखो यह C P और C V आपका था तो C P के आपने formula क्या क्या पड़े? C P का आपने एक formula पड़ा D Q upon D T at constant pressure ठीक है? एक यह था एक क्या था? D H upon D T at constant pressure एक यह था C V मतलब क्या आपका पड़ रहे हैं आप? C V का आपने एक formula पड़ा D Q upon D T at constant volume ठीक? और इसमें क्या पड़ा? D U upon D T at constant volume ठीक है? यह दोग difference दोनों यह दोनों सेम है कि भाई D Q बटे D T यह constant pressure बता है? constant pressure, constant volume, constant volume लेकिन इसमें क्या हुआ है? pressure में यहाँ enthalpy है, D H बटे D T at constant pressure पर ध्यान रखना C P specific heated constant pressure क्या है? यह है enthalpy है, H specific enthalpy यहाँ पर क्या है? D U बटे D T specific internal energy basis आंत्रिक उर्जा यह है, ठीक है? यह दोनों आपके formula होगा है ठीक है? कैसे आये? वो आपने अभी देखा, derivation किया ठीक है? परिवशप्ट को अपड़ Doris यह है कि अएप्ड़ धन महीए तो आप लग hom